गुड मॉर्निंग एवरीवन बेटा, आज मैं मैथ्स में आपको Roman number one to twenty बताऊंगी। इसके पहले भी आप लोगों ने रोमन नंबर पढ़ा है, आपको याद होगा। तो चलिए सबसे पहले मैं उसका कुछ रिवीजन करा लेती हूँ, उसके बाद मैं ये आपको बताऊंगी, ठीक है। तो चलिए देखिए, मैंने आपको कुछ साइन बताए थे, कुछ सिंबल बताए थे, आई, वी एंड एक्स, ठीक है बेटा। आई का वैल्यू क्या होता है? वन। आई का वैल्यू वन। वी का वैल्यू क्या होता है? फाइव और एक्स का वैल्यू टेन, ठीक है। अब आप देखिए, आई को हम लोग मैक्सिमम थ्री टाइम्स रिपीट कर सकते हैं। कितने टाइम्स रिपीट कर सकते हैं? थ्री टाइम्स। उससे ज़्यादा आप इसको राइट नहीं कर सकते हो। फाइव को हम लोग ओनली वन टाइम्स रिपीट करते हैं। आप फाइव सिर्फ एक बार राइट कर सकते हो और टेन को भी हम लोग थ्री टाइम रिपीट कर सकते हैं, ठीक है। थ्री टाइम्स हम लोग रिपीट कर सकते हैं। अब आप देखिए, अगर हम वी के पहले आई लगाते हैं, अगर वी के पहले हम आई लगाते हैं तो इसका वैल्यू लेस हो जाता है। वी का वैल्यू क्या होता है? फाइव, और इसके पहले आई लगा हुआ है तो आपको यहाँ माइनस वन हो जाएगा, तो इसका वैल्यू क्या आएगा बेटा? फोर। आई वी का वैल्यू होता है फोर। अगर हम वी के बाद आई लगाते हैं, आप देख रहे हो एक पहले लगा हुआ है, यहाँ पर बाद में लगा हुआ है, तो इसका वैल्यू मोर फाइव से अधिक हो जाएगा, मोर हो जाएगा। इसमें आपको क्या करना होगा? फाइव प्लस वन करना होगा, तो इसका वैल्यू होता है six. V I equal to क्या होगा बेटा? सिक्स। उसी तरह से हम एक्स के साथ भी इसको कर सकते हैं। एक्स के पहले अगर आई लगा हुआ है तो लेस में जाएगा, एक्स का वैल्यू आप जानते हो टेन होता है, आई पहले लगा हुआ है तो ये माइनस वन हो जाएगा, तो आई एक्स का वैल्यू क्या होगा बेटा? नाइन। और अगर एक्स आई राइट करते हैं तो ये क्या हो जाएगा बेटा? मोर, इसकी वैल्यू अधिक हो जाएगी। एक्स का वैल्यू टेन, इसके आगे लगा हुआ है प्लस वन, तो ये क्या हो जाएगा? इलेवन। इस चीज़ को आप याद रखेंगे, और ठीक है। और वी का यूज ओनली वन टाइम्स और आई और एक्स का यूज आप मैक्सिमम थ्री टाइम्स कर सकते हो। तो चलिए अब हम one to twenty Roman number write करते हैं। सबसे फर्स्ट में वन, वन के लिए हम लोग single I, I, okay. Two, two को आप कैसे राइट करोगे? Double I.
थ्री, थ्री के लिए ट्रिपल आई, आपको थ्री टाइम्स यहाँ पर आई राइट करना है। लेकिन फोर के लिए आप फोर टाइम्स राइट नहीं करोगे, क्योंकि आई का मैक्सिमम कितने टाइम्स हम यूज कर सकते हैं? ओनली थ्री टाइम्स। तो फोर के लिए मैंने अभी आपको बताया आई वी, वी का वैल्यू फाइव होता है, उसके पहले लगा हुआ है तो ये माइनस हो जाएगा। तो फाइव माइनस वन करेंगे तो क्या आएगा इसका वैल्यू? फोर आएगा ना। अब फाइव के लिए हम लोग ओनली वी राइट करते हैं, ठीक है, और वी का यूज ओनली वन टाइम्स ही होता है, इसको आप याद रखेंगे। सिक्स, सिक्स के लिए हम कैसे करेंगे? वी आई, आप देख रहे हो यहाँ पे आई वी के बाद लगा हुआ है, तो इसमें वी के वैल्यू के साथ आई हो जाएगा plus five plus one equal to क्या आएगा? सिक्स आएगा ना। सेवन के लिए कैसे करेंगे? वी डबल आई, इसमें देखिए वी का वैल्यू फाइव और डबल आई का value two, five plus two equal to क्या होता है? सेवन होता है ना। एट के लिए उसी तरह से लिखेंगे वी ट्रिपल आई, वी का वैल्यू फाइव और ट्रिपल आई का value three, five plus three आप जब करते हो बेटा तो कौन सा नंबर आता है? एट आता है। नाइन के लिए मैंने अभी बताया आई एक्स, एक्स का वैल्यू टेन और उसके पहले आई लगा हुआ है। आप यहाँ पे क्या करोगे? टेन माइनस वन करोगे। टेन माइनस वन आप करते हो तो कौन सा नंबर पाते हो? नाइन आते हैं ना। लास्ट में है वन ज़ीरो, वन ज़ीरो क्या होगा? टेन। टेन के लिए हम लोग ओनली एक्स। अब चलिए इलेवन, इलेवन के लिए क्या राइट करेंगे? आप जैसे वन टू टेन राइट किए हो ना बेटा, वन टू टेन आपको राइट करना है और उसके आगे आपको क्या लगाना है? टेन किसका वैल्यू होता है? एक्स का। आप एक्स अगर राइट कर लो, लोगे तो आपका eleven to twenty Roman number हो जाएगा। तो इलेवन के लिए हम क्या राइट करेंगे? एक्स आई। इलेवन, ट्वेल्व के लिए एक्स डबल आई, एक्स का वैल्यू टेन और डबल आई का value two, ten plus two equal to क्या हो जाएगा बेटा? ट्वेल्व। उसी तरह से देखिए थर्टीन, थर्टीन के लिए एक्स ट्रिपल आई, एक्स का value ten plus three equal to thirteen. अब देखिए फोर को हम लोग लिखते हैं आई वी, यहाँ पे हमको फोर्टीन लिखना है तो सबसे पहले आप टेन राइट करो और फोर को कैसे लिखेंगे? आई वी। तो ये बन गया बेटा फोर्टीन। आप ऐसे राइट करोगे ना समझ समझ के बेटा तो कभी आपकी रॉन्ग नहीं होगी। उसके बाद देखिए टेन एक्स और प्लस फाइव करेंगे तो क्या हो जाता है? फिफ्टीन। फाइव के लिए हम लोग वी लिखते हैं, फिफ्टीन को कैसे लिखेंगे? X we. Next है सिक्सटीन, एक्स वी आई. आप देख रहे हो यहाँ पे सिक्स को मैंने वी आई लिखा था, उसके आगे मैंने एक्स लगाया। उसी तरह से सेवनटीन में कैसे राइट करेंगे? X V double I. X का वैल्यू टेन और वी डबल आई का वैल्यू क्या होगा बेटा? सेवन। टेन प्लस सेवन आप करते हो तो आ जाता है सेवनटीन। एटीन के लिए X V triple I, eight को हम लोग वी ट्रिपल आई से राइट किए हैं ना, उसमें हम लोग एक्स ऐड करते हैं, एक्स का value ten, ten plus eight equal to क्या हो जाएगा? एटीन। नाइनटीन कैसे राइट करोगे? एक्स आई एक्स, एक्स का वैल्यू टेन और आई एक्स का वैल्यू क्या होता है? नाइन। टेन प्लस नाइन क्या होता है? नाइनटीन। अब ट्वेंटी के लिए आपको क्या करना होगा? डबल एक्स, आप दो बार यहाँ पे एक्स राइट करोगे, इसका वैल्यू क्या आ जाएगा बेटा? ट्वेंटी। आप लोग होमवर्क में मैथ्स की कॉपी में इसको अच्छे से राइट करेंगे। Thank you.